मेरा नाम सिम्रन जीत कौर है मैं 34 सी कक्षा की शात्रा हूँ आज मैं आख को एक कहानी सुनाने जा रही हूँ पपिट शो के दौरा चलिए देखते हैं एक बार एक राजा ने बंदर पाला वैहे बंदर बहुत ही मूर्ख था बंदर राजा की सेवा करता था एक दिन राजा अपने कमरे में आराम कर रहे थे बंदर भी राजा के पास ही बैठा था उसी समय बंदर ने देखा की एक मखी राजा की नाक पर बैठ गई बंदर के बार बार मखी को उड़ाने के बाद मख्षी राजा के नाक पर आकर बैठ जाती बंदर ने राजा के पास रखी तलवार को पकड़ा और सीधे मख्षी की और मारा मख्षी तो नहीं मरी पर राजा की नाक कट गई राजा घायल हो गया शिक्षा मूर्ग दोस्तं से साबदान रहे धन्यवाद